Hello friends, welcome to Suhana kitchen channel. तो आज मेरे यहाँ बहुत सारे रिश्तेदार के बच्चे आए और उन्होंने कहा कि कुछ नया कुछ बना के खिलाइए, हमें ऐसा कुछ नहीं खाना है। तो मेरे घर में रखे थे बहुत सारे वेजिटेबल, तो मैंने सोचा आज मंचूरियन और चाइनीज़ बनाते हैं। तो इसके लिए मैंने एक पूरा पत्ता गोभी ले लिया है, गाजर ले लिया है। तो पत्ता गोभी को हमने दो टीस्पून निकाल लिया है, थोड़ा सा गाजर को भी निकाल लिया क्योंकि मंचूरियन की ग्रेवी में हम इसे क्या करेंगे, ऐड करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से बारीक बारीक मैंने गाजर को चॉप कर लिया है। आपको भी बिल्कुल इसी तरीके से बारीक बारीक चॉप करना है। तो हमने पत्ता गोभी में गाजर को ऐड कर दिया। अब हमने बहुत बारीक चार हरी मिर्ची ली थी, आप मिर्ची अपने स्वाद के अनुसार ऐड कर सकते हैं। और अब हमने इसमें क्रश किया हुआ अदरक और लहसुन, इसमें चार कली लहसुन की और छोटा सा अदरक हमने क्रश कर लिया है। और मेरे पास एक मैगी मसाला रखा था, तो मैंने सोचा स्वाद को थोड़ा बढ़ाने के लिए इसमें मैगी मसाले का भी फ्लेवर ऐड करते हैं। स्वाद के लिए नमक ज़रूर से ऐड करें, हमने दो पिंच नमक ऐड किया है। और हमारे पास कॉर्नफ्लावर था, आप किसी भी कंपनी का कॉर्नफ्लावर ऐड कर सकते हैं। तो इसमें देखिए हमने एक टीस्पून कॉर्नफ्लावर ऐड किया है। और अब हम इसे हल्के हाथों से सारे फ्लेवर्स को क्या करेंगे, मिक्स करेंगे, ताकि पत्ता गोभी, गाजर, लहसुन, अदरक और मिर्ची और मैगी मसाला, नमक सब अच्छे तरीके से एक साथ क्या हो जाए, मिक्स हो जाए। तो आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी कि कितने अच्छे तरीके से ये क्या हो चुके हैं, मिक्स हो चुके हैं। अब इसमें हमने एक टीस्पून और कॉर्नफ्लावर ऐड किया है और आप देखिए कितने अच्छे तरीके से बारीक बारीक चॉप किए गए हैं। बड़े बड़े नहीं काटना है वरना बॉल बनने में बहुत दिक्कत होगी। तो इस तरीके से हमने इसमें तीन टीस्पून मैदे भी ऐड किया है, क्योंकि अगर इसमें आप मैदा या कॉर्नफ्लावर आपके ऑप्शन पे है, जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप उसे ऐड कर सकते हैं। इसे हल्के हाथों से इसे ऐड करना है ताकि क्या हो कि जो बॉल है वो और अच्छे तरीके से बंध पाए। अगर आप इसमें मैदा या कॉर्नफ्लावर ऐड नहीं करते हैं तो जो बॉल है मंचूरियन की वो अच्छे तरीके से बंद नहीं पाएगी। तो देख सकते हैं कि मैंने आपके सामने कितने अच्छे तरीके से गोल गोल करके मंचूरियन की बॉल को प्रिपेयर किया है और ये बिल्कुल नहीं घुल रही है। ये देखिए बिल्कुल नहीं खुल रही है। इस तरीके से हम धीरे धीरे क्या करेंगे, सारे बैटर के बॉल को प्रिपेयर करेंगे। तो इस तरीके से हमने अच्छे तरीके से छोटे छोटे बॉल प्रिपेयर कर लिया। आप अपने हिसाब से बड़े छोटे कर सकते हैं। कभी भी मंचूरियन को तलने के लिए एक कढ़ैया लिया और उसमें बहुत तेज तेल को गरम कर लीजिएगा, ठंडे में नहीं डालिएगा, अदरवाइज जो बॉल है वो क्या हो जाएगी, खुल जाएगी। तो एक एक करके सारे तेलों में ऐड करके हमने डाल दिया और हमारी जो मंचूरियन बॉल है वो सुनहरी कलर की बनके तैयार हो चुकी है। तो देखिए इस तरीके से एक्सेसिव तेल को हमें हटाना है और ये हमारी बॉल तल के तैयार हो चुकी है। अब हम चलते हैं हम चाइनीज़ बनाने के लिए। तो यहाँ पे हमने पहले से ही चाइनीज़ को बॉईल कर लिया था। इसमें हमने आधा टीस्पून या एक टीस्पून ऑयल लिया है, उसमें जितनी भी वेजीज थी वो हमने ऐड कर दिया है। इसमें हमने शिमला मिर्च, पत्ता गोभी, प्याज और ऑनियन, और हमारे बच्चों को आलू पसंद है तो मैंने इसमें आलू भी ऐड किया है। और इसमें हमने एक टीस्पून सॉल्ट डालना है, आप अपने हिसाब से सॉल्ट को ऐड कर सकते हो, ऐड कर सकते हैं और मिक्स कर लीजिएगा ताकि जो सब्जी है वो अच्छे तरीके से पके, पर पर ओवर कुक ना करें, अदरवाइज क्या होगा कि जो फ्लेवर है वो अच्छा नहीं आएगा। इसमें हमने एक टीस्पून टमाटो सॉस ऐड किया है और हमने one teaspoon soya sauce add किया है क्योंकि ये चाइनीज़ के फ्लेवर को और ज़्यादा बढ़ाता है। अब हम इसमें, आ, थोड़ा सा, आ, घर का बनाना था तो हमने थोड़ा सा टर्मरिक पाउडर भी ऐड कर दिया है क्योंकि घर का फ्लेवर देना तो बनता ही है। आप इसमें चिली सॉस भी ऐड कर सकते हैं पर हमने इसमें ऐड नहीं किया है, ये ऑप्शनल है। अब इसके बाद हमारी जो वेजिटेबल्स है वो कुक हो चुकी है और अब हम इसमें डालेंगे चाइनीज़ जो हमने ऑलरेडी बॉईल करके रखा है। तो इस तरीके से हमने हमारी चाइनीज़ को डाल दिया है और अब हम इसमें वन टीस्पून हमने विनेगर ऐड किया है क्योंकि इससे और अच्छा फ्लेवर आता है। और इस तरीके से ऊपर हमने हल्का सा एक फ्लेवर देने के लिए हमने टमाटो सॉस और सोया सॉस ऐड किया है ताकि जो कलर है, जो फ्लेवर है वो और अच्छे से निखर के आए। तो इस तरीके से हम सारे फ्लेवर्स को और चाइनीज़ को मिक्स करेंगे ताकि कोई भी चाइनीज़ का एक भी फ्लेवर मिस ना होने पाए। तो इस तरीके से हमने हमारी चाइनीज़ को प्रिपेयर कर लिया है और जल्दी जल्दी चलते हैं अब मंचूरियन की ग्रेवी के लिए। यहाँ पे हमने गाजर और पत्ता गोभी ली है, एक ऑनियन को हमने एक बिल्कुल चाइनीज़ फ्लेवर की तरह कट कर लिया है और तेल में हमने अदरक और लहसुन को छोटे-छोटे पीसेस में चॉप किया है। एक ऑनियन को हमने कट कर लिया बिल्कुल चाइनीज फ्लेवर की तरह और एक हमने पूरी शिमला मिर्च ली थी जिसे हमने रफली चॉप करके अब हम इसे क्या करेंगे, थोड़ा सा सौटे करेंगे। तो इसे हल्का सा सौटे करना है। अब हमारी जो ग्रेवी बनेगी उसमें थोड़ा सा बैटर को बिल्कुल लुत्पुत्ता बनाने के लिए हमने यहाँ पे टू टीस्पून कॉर्नफ्लावर लिया है और उसमें आधा कप हमने वाटर ऐड किया है ताकि जो कॉर्नफ्लावर है वो अच्छे तरीके से मिक्स हो सके। इसमें अब हमने चॉप किया हुआ गाजर और पत्ता गोभी ऐड कर दी है और अब हम इसे क्या करेंगे, थोड़ा सा हम मिक्स करेंगे। सो, थोड़ा थोड़ा जल्दी जल्दी हो रहा है पर याद रखिए फ्लेवर और अच्छे तरीके से जल्दी जल्दी आएगा। अब इसमें हमने वन टीस्पून विनेगर ऐड किया, आप कोई भी कंपनी का विनेगर ऐड कर सकते हैं जो भी आपके घर पे अवेलेबल हो। तो यहाँ पे हमने वन और टू टीस्पून ऐड किया था और यहाँ पे मैंने ऐसी बिना मेजरिंग के अकॉर्डिंग टू मी ये वन टीस्पून टमाटो सॉस था और फुल वन टीस्पून हमने विनेगर इसमें ऐड किया है ताकि फ्लेवर और अच्छे तरीके से आए, क्योंकि चाइनीज़ की जान ही सॉस है। तो सॉस को डालना ना भूलें। मैं बार बार कहूँगी आप इसमें ग्रीन चिली भी डाल सकते हैं, चिली सॉस भी ऐड कर सकते हैं क्योंकि फ्लेवर का मज़ा तो इसी सब चीज़ों से आता है। पर हमारे यहाँ छोटे बच्चे थे तो हमने चिली सॉस को एक हमने यूज़ नहीं किया।
इसमें हमने वन कप ऑफ वाटर या one gla-, half glass of water हमने पूरा ऐड कर लिया, आप देख सकते हैं। और इस तरीके से थोड़ा सा बॉईल आने तक आपको एक हल्का सा बॉईल लाना है और बॉईल आने के बाद आप इसमें सॉल्ट ऐड कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। हमने यहाँ पे वन टीस्पून ऑयल ऐड किया था और ये देखिए किस तरीके से ये पूरी तरीके से बॉईल हो चुका है। और हमने इसमें हमारा जो कॉर्नफ्लावर था उसको मिक्स करके रखा था, उसको धीरे धीरे तरीके से आपको ऐड करते जाना है और चम्मच को चलाते जाना है ताकि जो ग्रेवी है वो थोड़ी सी थिक हो सके। और जैसी हमारी ग्रेवी थिक हो गई, हमने यहाँ पे हमारे मंचूरियन बॉल को ऐड कर दिया है और आप देख सकते हैं कि बिल्कुल होटल और स्ट्रीट मार्केट टाइप हमने हमारे, अ, मंचूरियन ग्रेवी को रेडी किया है। आप इसे ड्राई भी खा सकते हैं, पर हमें ग्रेवी के साथ खाना था तो ये झटपट बन के तैयार हो चुका है मंचूरियन और चाइनीज़। जो जाइए बनाइए और याद रखिए कि Suhana Kitchen चैनल हर समय आपके लिए आपके बच्चों के मनपसंद चीज़ों को लाता है। तो ऐड कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और लाइक ज़रूर कीजिए। Thank you.